तो फिल्म की शुरुवात में हम एक प्यारी सी लड़की को देखते हैं जो अपनी गाड़े को चलाती कहीं पर जा रही थी और थोड़ा सा परिशान भी थी तब ही उसे अपनी डॉक्टर की कॉल आती है जो कहती है सेडी तुमने आज मुझसे मिलने आना था आज हमारी सेडी कहती है हाँ पर मैं ठीक हूँ मुझे बहुत दुख हुआ वो थोड़ी थोड़ी मेरे जासी थी दॉक्टर कहती है तुम्हें जल्दी ये हादसा भूलना होगा वरना इन सबका तुम्हारे काम पर बहुत असर होगा पर सेडी अभी भी कुछ भी भूल नहीं पाई थ जाता है जिसका नाम कौल था जो किसान था और पौदों की दुकान पर काम करता था सेडी भी एक पौदा खरीदना चाहती थी और किसमत से वो कौल की दुकान पर पहुंच जाती है अब जाती ही उसे एक पौदा पसंद आया था कौल कहता है अच्छा तो तुम्हें ये कौल उसकी बात सुनकर कहता है तो मैडम आपके लिए यहां पर कोई पौदा नहीं है क्योंकि कोई पौदा अब तक ऐसा पैदा ही नहीं हुआ जो पानी के बगार सर्वाइव कर सके चल सके हाँ अगर आप चाहे तो ये प्लास्टिक का पौदा ले सकती है उनकी दर्मयान म पर तुम उल्टा उसे बहस कर रहे थी कौल कहता है सौरी मैडम मैं यहां पर ये काम थोड़ी करने आता हूं और वो उस लेड़ी के कहने पर सेड़ी के पास चला जाता है जो बस जाने ही वाली थी जब वो उसकी गाड़ी के आगया आकर गाड़ी रोकता है तो जो पोदा स की वाझ पर सेड़ी ने इसे खरीदा था वो गिरकर तोठ जाता है। अब कॉल डिरूरैकटी सेड़ी!! सेड़ी से पूछता है किया तुम मिरे साथ कॉफी प्योगी सेड़ी सुनकर है कभी भी मुझे किसी चीज़ से डर नहीं लगा। इसको बताता है कि मुझे भी फस्छले उगाने के लवा हिस्ट्री पढ़ने का बहुत शौक है। ये दोनों बहुत सी बातें करते हैं, सेडी कहती है, कभी भी मुझे किसी चीज़ से डर नहीं लगा, कॉल कहता है, अच्छा, तो ये बात है, चलो वो सेडीया देख रही हो, मेरे साथ रेस लगाओ, अगर तुम हार गई, तो तुम्हें बताना होगा, तुम्हें किस चीज़ से डर लगता है, ये दोनों अब सेडीया चड़ने की रेस सकाते हैं, जिसमें सेडी कोल से आगे थी, वो जीत चाती है, कोल ये देखकर काफी हरान था, पर उसे सेडी के बारे में ये सब जानना अच्छा लग रहा था, वो बताती है, मैं अपनी मॉम के साथ बच्पन में शेहर छोड़ कर आ गई, मेरी मॉम बहुत ही बहादूर थी, मैं भी उनकी तरह बना चाहते हूं, अब बातें करते करतें वो सारी रात एक साथ कुजारते हैं, जिसमें दोनों अपने दुख सुक एक दूसरे से बाट रहे थे, कोल इन सब चीज़ों से बहुत खुश था, क तो दिन रात उसको मैसेज ECOS किया करता था, उसके मॉम डैड उसे समझाते हैं कि देखो, ऐसे तुमेह मैसेज नहीं करने चाहिए, थोड़ा इंतजार करो, कौल भी उनकी बात को समझ गया था, वो सेड़ी को अब कोई मैसेज नहीं आया था, मगर सेड़ी का भी उसे कोई म भीमारी थी अब ये अपने इन हिलर से सेड़ी को ट्रैक करता है उसकी लोकेशन पता करने की कोशिश करता था क्यूंकि फेकर कोल-बे किसी दूसरे शहर या मुलप में पहुँच किया था अब जब वो एरपोर्ट पर उतरता है तो उसे कुछ आदमी पकड़ कर ले चाते हैं और टेक्समेन के नाम से पुकार रहे थी वो भी होश करके कोल को अपने साथ ले गए थी अब जब कोल को होश आता है तो वो आदमी कहता है पहले तुमने हमारे एक किसान हूँ जो लंडन में अपनी दोस्से मिलने आया था वो आदमी कहता है अच्छा तुम एक्टिंग अच्छी कर लेते हो मगर तुम अब हमसे नहीं बच सकते कोल उसे कहता है मैं जूट नहीं बोल रहा तुम मेरा पासपोर्ट पर चेक कर सकते हो तब ही वो आदमी को औ ना काप उतार कर दिखाती है तो कोल कहता है सेडी तुम तुम यहाँ पर क्या कर रही हो सेडी कहती है यह सब मैं तुमें बात में पताऊंगी इसके बाद वो अपनी गन से वहाँ पर एक एक को मार रही थी और कोल को भी एक गन देती है कहती है सब को मारना मेरे इलावा वो यहाँ पर उसे अपने काम के बारे में बताती है कहती है कि मैं CIA की एजेंट हू हमारी एजंसी के लिए इन्होंने जाल बिचाया था जिसमें तुम फ़स गई यह तुमें टेक्समेन समझ रहे हैं पर इने क्या लगता है मैं इनके जाल में इतनी जल्दी फस चाऊंगी ऐसा नहीं हो सकता कोल के सब बाते सुनकर परिशान था वो सोचता है क्या सेडी ने उससे जूट बोला यहाँ पर हमें पता चलता है कि टेक्समेन कोई और नहीं बलके सेडी ही है अब टेक्समेन की क्या कहानी थी यह हमें आके जाकर कहानी में पता चलेगा जिसको वो लोग ढून रहे थे पर खेर किसी तरह सेडी बचाकर कोल को ले आई थी वो एक पहारी से छलांग लगाकर दोनों एक बस में बैठ जाते हैं जहां पर सेडी बस को चलाते हुए उन आदमें उपर गोलियां चला रही थी जो इनके पीछे आ रहे थे और उनकी बहुत सी गाड़ियां को टककर मारती है एक गाड़ी में तो बहुत जोर से धमाका भी हुआ था सबी गाड़िया तबाह हो चुकी थी तब ही गुंडा बस की अंदर आ जाता है जो सेडी को मारने ही वाला था लेकिन कोल ने सेडी की जान को बचा लिया था दोनों उन गुंडों से बचकर आके निकल गए थे सेडी अब एक चुका पर बस को रोकती है कोल उससे कहता है कि तुम जूटी हो जिसने सेडी जैसे लड़की पर यकीन कर लिया अब मुझे तो लगता है मुझे यकीन ही नहीं करना चाहिए था तुम पर और वो कहानी जो तुमने अपनी एंप्लॉई के बारे में बताई थी कि वो मर गई थी वो भी जूटी लग रही है मुझे सेडी कहती है हाँ वो कहानी जूटी है क्योंकि अपनी एंप्लॉई को मेंने खुद मारा था वो उन लोगों से मिली हुई थी जो मेरे दुश्मन है उसने मुझे धोका दिया था कोल अप यहां से वापिस जाना चाहता था सेडी कहती है नहीं अब तुम नहीं चाह सकती क्योंकि वो लोग जो मेरे दुश्मन है तुम्हें टेक्समें समझते हैं तुम्हें मेरे साथ चलना होगा सेडी कोल को लेकर पाकिस्तान के खैबर पास आ गई थी वहां पर इने एक आत्मी सेडी को बताता है कि जिन लोगों ने तुम्हें पकड़ा था उनों नहीं एश्टैक को चुराया है जो एक बायो कैमिकल हत्यार है और बहुत खतरनाग भी और अगर गलत आदमी के हाथ में आ गया तो बहुत कुछ तबाह हो जाएगा और वो काम सिर्फ एकी आदमी करवा सकता है जिसका नाम लेविक है अब वो आदमी लेविक की सारी कहानी बताता है यहां पर हमें लेविक के बारे में पता चलता है कि वो एक फ्रांस की खुफिया जंसी के लिए काम करता था अब जब वो आदमी सेड़ी से बातें कर रहा था तो सेड़ी कहती है कि मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है मुझे तुम्हारे कुछ आदमी चाहिए तब ही उस आदमी को पीछे से आकर कोई लाल शेट वाला आदमी मार देता है और कोलो सेडी को अपने साथ जाने का कहता है तबी एक और आदमी पीचे से आकर लाल शेट वाले आदमी को मार देता है अब वो आदमी इन दोनों को अपने साथ ले जाने की कोशिश करता है तबी एक और आदमी आ जाता है और पहले वाले आदमी को मार देता है अब लाल शेट वाला फिर से इनको पकर लेता है ये सब कुछ इस वज़ा से हो रहा था क्योंकि लेविक ने कॉल के सर पर टेक्समेन समझ कर बहुत बड़ा इनाम रखा था टेक्समेन सी आईये की खुफिया जंसी के लिए काम किया करता था और उसको उस बायो कैमिकल हत्यार का पास कोट भी बता था अब खेर किस तरह ये बचकर वहां से निकल गए थी गारी में जाते हुई सेडी कोल को पताती है एश्टेक गरासल एक बहुती खतरनाक हत्यार है जिसका पास कोट सिर्फ मेरी एंपलॉई को पता था उदर लेविक ने कोल के सर पर भारी रकम का ही नाम रख दिया था अब सेडी प्लैन बनाकर कोल को बानकर लेविक के पास ले आई थी गर कहता है ओ तो तुम टेक्समेन हो मैं तुम्हारी हालत दे कर समझ सकता हूँ एक वक्त में मैं भी CIA के लिए काम करता था जब उनका काम निकल जाता है ना तो CIA वाली ऐसे ही अपने आत्मियों को छोड़ देते हैं मेरे साथ भी सब कुछ ऐसे ही हुआ था आखेर छोड़ो मुझे जल्दी से पास कोट बताओ वही पर सेडी लेविक से कहती है जब तक तुम मुझे मेरे नाम के पैसे नहीं दोगे तब तक मैं इस पर नज़र रखती हूँ और इस तरह सेडी भी कौल के साथ लेविक के प्लेन में आ गई थी मगर जल्दी लेविक के आत्मियों को पता चल जाता है कि कौल और सेडी आपस में मिले हुए हैं और इस वचा से प्लेन में ही लडाई हो जाती है सेडी बहुती बहादुरी से लेविक के आदमियों का मुकाबला कर रही थी तब ही उसे लड़ते हुए चाकू लग जाता है बुस्जख में हो गई थी ये देखकर अब कौल सेडी और बायो केमिकल वाले ब्रीफ केस को लेकर चलते हुए प्लेन से छलांग लगा देता है अब जब सेडी को होश आया था तो ये एक जंगल में थे उसी जानकर बहुत अच्छा लगता है कि कौल ने उसके जान बचा ली अगले सुबा लेविक और सी आये के आदमी इन दोनों की तलाश में थे क्योंकि इनके पास बायो केमिकल हत्यार वाला ब्रीफ केस था ये दोनों जंगल में थे अब वहाँ पर सी आये और लेविक के आदमियों के दर्म्यान में लड़ाई हो जाती है यहाँ पर सेडी सिर्फ एकी चीज़ को बचा सकती थी कोल को या फिर ब्रीफ केस को उसने कोल को चुना था अब लेविक के आदमियों को ब्रीफ केस मिल जाता है और C.I.E. वाले सेडी और कोल को पने साथ पूछ ताच के लिए ले गए थे कि उसने ब्रीफ केस लेविक के लोगों को क्यों ले जाने दिया अब C.I.E. और F.P.I. के एचेंट के फैसला करते हैं कि वो लेविक को पास कोड का आदा हिस्सा बताएंगे जिसको बताने वो उसको एक होटल में बुलाने वाले थे ताके फिर वो उसे पकड़ सकें और इसी के लिए वो कोल की मदद मांगते हैं क्योंके लेविक की नजर में कोल ही टेक्समेन था जिसको पास कोड का पता था कोल ना चाहते हुए भी इनकी मदद करने के लिए तयार हो जाता है सेडी उसे बहुत मना करती है कि इस काम में बहुत खत्रा है लेकिन फिर भी कोल उनकी मदद करने के लिए तयार था पर लेविक को जल्दी सी आई की चाहल के बारे में पता चल गया था वो नेजन्स को मार देता है जो कोल को गाइड कर रहे थे अब वो कोल के पास जाता है और कहता है चलो पास कोट बताओ या पिर मैं अपना तरीका इस्तमाल करूँ तब बताओगी तब ही वहाँ पर सेडी आ जाती है और लेविक को कहती है जिस टेक्समेन को तुम ढून रहे हो वो मैं हूँ लेविक को पता चल गया था कि असल टेक्समेन सेडी है वहाँ पर सेडी ने असल लीडर को भी पुला लिया था लेविक जिन के लिए काम क्या करता था जिनका पहले लेविक एजिन्ट था सेडी लीडर को पास कोट बता देती है और जिसके बतले में उन्होंने सेडी के लेविक के पीछे पढ़ गए थी और वहाँ पर इसी वज़ा से लड़ाई हो जाती है। लेविक के लोग ब्रिफ केज को लेना चाहते थे। जबके दूसरे लोग वहाँ पर लेविक को पकड़ रहे थे। जो एक साथ बैठकर अपने फैमली के साथ खाना खा रहे थी और फिर जिसके बाद हसी खुशी जिन्दकी गुजारने लगे थी और इसी हैपी एंडिंग के साथ इस मोवी की कहानी यहीं पर फत्म हो जाती है।